खरीफ सीजन में धान की बुआई कम होने से चावल का उत्पादन लगभग 60 से 70 लाख टन कम रहने की आशंका है। उत्पादन में इस बड़ी गिरावट के बीच चावल के दाम ऊंचाई पर बने रह सकते हैं, यानी हमारी थाली में परोसे जाने वाला चावल पहले से महँगे रेट पर मिलेगा। ऐसी स्थिति में पहले से सुस्त अर्थव्यवस्था पर महँगाई का दबाव और बढ़ेगा। खुदरा महँगाई यूँ ही सात फीसद तक पहुँच चुकी है, मगर चावल, गेहूँ जैसी खाने वाली चीजें अगर और महँगी हुई तो स्थिति बिगड़ सकती है। हाल ही के महीनों का आंकड़ा देखें तो अनाज समेत तमाम खाद्य वस्तुओं के दाम बढ़े हुए हैं, जिससे तीन महीने से गिरावट का रुख दिखाई दिया है। खुदरा महँगाई एक बार फिर से बढ़ने लगी है और ये अगस्त में सात फीसदी तक पहुँच गई है। इसके साथ ही थोक महँगाई पर भी अनाज समेत अन्य खाद्य वस्तुओं की कीमतों का दबाव देखने को मिला है। विशेषज्ञों और विश्लेषकों का मानना है कि महँगाई आने वाले समय में ऊँचे स्तर पर ही बनी रहेगी। वहीं जून सितंबर में अनियमित बारिश होने और दक्षिण पश्चिमी मानसून के अब तक विदा न लेने की वजह से धान की फसल को लेकर भी चिंताएँ बढ़ गई हैं। भारत का चावल उत्पादन फसल वर्ष 2021-22 में 13 करोड़ के लगभग रहा था, 13 करोड़ टन रहा था, जो उसके एक साल पहले बारह दशमलव चार तीन सात करोड़ टन था। खाद्य मंत्रालय ने अनुमान जताया कि इस साल के खरीफ सीजन में चावल उत्पादन 60 से 70 लाख टन कम रहेगा। देश के कुल चावल उत्पादन में खरीफ सीजन की हिस्सेदारी करीब पिचासी फीसद होती है। हालाँकि कुछ जानकारों के मुताबिक चावल उत्पादन में कमी कोई की कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि भारत के पास पहले से ही मौजूद भंडार सार्वजनिक वितरण प्रणाली की मांग को पूरा करने के लिए पर्याप्त है। इसके अलावा टूटे हुए चावल के निर्यात पर प्रतिबंधित लगाने से और गैर बासमती के निर्यात पर बीस फीसद का शुल्क लगाने से सरकार के फैसले से स्थिति को संभालने में मदद मिलेगी। वहीं भारतीय रिजर्व बैंक के हालिया हालिया बुलेटिन में छपे एक लेख में कहा गया है कि तेल, गैस और मूल घटकों के दामों में राहत मिलने के बावजूद अनाज की कीमतें बढ़ने से खाद्य कीमतों पर दबाव बढ़ा है। वित्त मंत्रालय की शनिवार को एक रिपोर्ट के मुताबिक खरीफ सीजन के दौरान कम फसल बुआई रकबे को देखते हुए कृषि जिन्सों के स्टॉक के सही प्रबंधन की आवश्यकता पर बल दिया है। हालाँकि इसमें कहा गया है कि महँगाई के मोर्चे पर बेफिक्र होने से बचना होगा। नीति आयोग के सदस्यों से मिली जानकारी के मुताबिक चावल की वजह से घरेलू महँगाई को तत्काल कोई खतरा नहीं दिखाई दे रहा। MSP और उर्वरक और ईंधन जैसे अन्य जिन्सों की कीमतों में वृद्धि से दामों में वृद्धि देखने को मिली है। जब जिन्सों के दाम बढ़ रहे हैं तो कुछ बढ़ोतरी जरूर होगी। यह बढ़ोतरी कितनी होगी और आम लोगों को कहां तक परेशान करेगी, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन खुले बाजार में चावल के रेट कई दिनों से बढ़ने शुरू हो चुके हैं। पहले की तुलना में प्रति किलो चावल दस रुपए से ज्यादा की तेजी के साथ कारोबार करता दिखाई दे रहा है। Bureau report, market times TV.